हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है ECONOMIC SURVEY, UNION BUDGET दोनों रिलीज हो चुके हैं। इकोनॉमी पे उसका इम्पैक्ट पड़ना शुरू हो चुका है। शेयर मार्केट में हमें आ, कुछ उतार चढ़ाव दिखने शुरू हो चुके हैं। तो इस वीडियो में हम जल्दी से एक बार समझने की कोशिश करेंगे कि एज अ एस्पिरेंट हमारे लिए इस ECONOMIC SURVEY और बजट में क्या कुछ इंपॉर्टेंट था। देखो, ऐसे तो ये सब बहुत सारे नंबर्स हैं, बहुत सारा डेटा है, पर आपको वो याद नहीं करना, आपको उसको एनालाइज करना है, समझने की कोशिश करनी है कि गवर्नमेंट कहाँ को जाना चाहती है। जैसे डिफेंस बजट में इंक्रीज नहीं हुआ तो गवर्नमेंट कोशिश करी होगी कि अभी के लिए डिफेंस बजट को इंक्रीज ना करके अगर सोशल रिफॉर्म स्कीम्स पे और ज़्यादा इन्वेस्ट किया जा सके, इस तरह की यहाँ पर सोच रही होगी। ठीक है, तो UNION BUDGET 2024 2025, क्योंकि बजट हमेशा फ्यूचर के लिए होता है, पर ECONOMIC SURVEY 2023 2024, क्योंकि ECONOMIC SURVEY पिछले फाइनेंशियल ईयर की बात करता है कि वो कैसा रहा या और बेटर क्या किया जा सकता है। ठीक है, ठीक है, तो फाइनेंस मिनिस्टर ने आपको बताना चाहिए, वैसे तो ये बजट और ECONOMIC SURVEY जो है, बजट हर साल आता है फर्स्ट ऑफ फेब को पार्लियामेंट के सामने, ECONOMIC SURVEY आता है थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी को, पर जिस साल लोकसभा के इलेक्शन होंगे उस साल ये दो बार होगा, पहले इलेक्शन से पहले जो कि नॉर्मल टाइम होता है थर्टी फर्स्ट जनवरी फर्स्ट ऑफ फेब, और फिर इलेक्शन खत्म होने के बाद जॉब हो रहा है। ECONOMIC SURVEY आया ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई को, बजट आया ट्वेंटी थर्ड को। ठीक है, तो ECONOMIC SURVEY और बजट दोनों आप देख सकते हो फाइनेंस मिनिस्टर ने प्रेजेंट कर दिए। तो यहाँ पर वही बताया गया कि वैसे तो ये सब होना होता है थर्टी फर्स्ट जनवरी फर्स्ट ऑफ फेब को, जो इस साल भी हुआ, पर क्योंकि लोकसभा इलेक्शन था तो फिर करना होता है, क्योंकि अगर आप इलेक्शन से पहले पूरे साल का बजट बना लोगे और इलेक्शन के दौरान सरकार बदल गई तो फिर नई सरकार ये थोड़ा ना कहेगी कि अब बाकी का साल हम पुरानी सरकार वाला बजट चला लेते हैं, वो बोलेंगे हमको फिर से बनाने को दो। तो इसलिए आप बजट के बाद फिर एक बार बजट बनाते हो, मतलब इलेक्शन के बाद फिर से एक बार बजट बनाते हो। अगर सरकार कंटिन्यू कर गई तो वही सरकार फिर से बना लेती है, अगर दूसरी आ गई तो वो अपने हिसाब से बना लेती है। ठीक है, आर्टिकल 266 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट्री अप्रूवल बहुत ज़रूरी है सरकार के लिए, ताकि वो पैसा निकाल सके कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। इसका सिंपल मतलब है कि असल में बजट के थ्रू सरकार क्या करने की कोशिश कर रही है, अब सरकार पार्लियामेंट से परमिशन मांग रही है कि सारे साल में ये सब खर्चे हम कर लें, पार्लियामेंट बोलते हैं कर लो। ये असल में होता है बजट। कॉन्स्टिट्यूशन में इसको मेंशन किया जाता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की तरह। डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स में एक बजट डिवीजन होता है जिसका काम ही असल में ये होता है कि आपको सारा साल बैठ के एक बजट बनाना है और वो गवर्नमेंट को देना है और गवर्नमेंट उसको पास करवाने की कोशिश करती है। ठीक है, पहले ECONOMIC SURVEY के इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं, क्या हाईलाइट्स थे, फिर बजट पे चलेंगे। ECONOMIC SURVEY तैयार किया जाता है चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर के ऑफिस ऑफिस के द्वारा, जो कि इस टाइम पे चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं वी अनंथा नागेश्वर जी, और इनके ऑफिस के द्वारा रेडी किया गया ECONOMIC SURVEY। प्रेजेंट वो भी फाइनेंस मिनिस्टर करते हैं, पर रेडी ये कर देते हैं। ECONOMIC SURVEY बात करता है कि भाई कैसा रहा पिछला फाइनेंशियल ईयर, बजट बात करता है आगे हम क्या करेंगे। तो ये सब बड़े बड़े टॉपिक से सबको नहीं हम डिस्कस करेंगे, हम कोशिश करेंगे कि पॉइंट समझें, कंक्लूजन समझे, ठीक है। जैसे बोला गया कि भाई दुनिया के मुकाबले इंडिया की इकॉनमी काफ़ी हद तक बेटर है। अब तो दुनिया ने भी रिकवर करना काफ़ी हद तक शुरू कर दिया, कोविड की जितनी प्रॉब्लम्स थी खत्म हो चुकी है। यहाँ पर दिखाया गया है various factors, various inflationary factors, हमारी कंट्री में चीज़ें इंप्रूव हुई, आ, हमने स्कीम्स में काम करने की अच्छी कोशिश करी। अगर इंडिया की इन्फ्लेशन को दुनिया से कंपेयर करो तो वैसे तो हमारी इन्फ्लेशन थोड़ी ज़्यादा दिखती है, पर डेवलप्ड कंट्री होती है ना यूएस यूके, उनकी इन्फ्लेशन कम होनी चाहिए जनरली एक दो परसेंट पे, उनकी भी चार पाँच परसेंट पे रहना ये थोड़ा हाई था। हम तो डेवलपिंग, हम तो फिर भी इन्फ्लेशन सह सकते हैं, डेवलप कंट्री का भी इन्फ्लेशन नहीं सह सकती। दुनिया की करेंसीज डॉलर के मुकाबले कैसे बढ़ी, हमारा भी थोड़ा सा प्रॉब्लम तो रही पर इतनी नहीं कि हम कंट्रोल नहीं कर सकते, ठीक है। फिर इन्फ्लेशन दो तरह की होती है, उसके बारे में यहाँ पर बात की गई। फिर यहाँ पर बात की गई कि हम किस तरह से वेरियस इनिशिएटिव्स को अच्छे से चला रहे हैं, उज्ज्वला योजना में जो सिलेंडर दिया जाता है, जल जीवन मिशन, वो सब मतलब किस तरह से चीज़ों को आगे चलाया जा रहा है। फिर यहाँ पर बात की गई कि किस तरह से हम लोग बैंक क्रेडिट्स को बढ़ा रहे हैं, बैंक के द्वारा जो लोन दिए जाते हैं, डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे हमने इंप्रूव करवाया, फाइनेंशियल इंक्लूजन, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बैंकिंग सिस्टम, फाइनेंशियल सिस्टम में लेकर आइए, अच्छा हुआ। गिफ्ट सिटी जो गुजरात में, उसको किस तरह से और स्ट्रॉन्ग बनाया जा रहा है कि इंटरनेशनल सिटी की तरह डेवलप किया जा रहा है, इस बारे में हमने बात करी, मतलब इन दी ECONOMIC SURVEY। फिर फिर से एक बार इन्फ्लेशन और प्राइजेस पे, क्योंकि इन्फ्लेशन बहुत ज़रूरी होता है। आपकी कंट्री में अगर इन्फ्लेशन बढ़ेगी ना तो जो कंट्री का बिल्कुल एक गरीब तबका है उसको बहुत मुश्किल हो जाती है। तो मतलब यहाँ यही बताया जा रहा है कि इन्फ्लेशन आई, प्रॉब्लम्स आई, पर हमने उसको हैंडल किया। वॉर्स वगैरह आई, इन कोविड आया, सब कुछ आया, पर हमने उसको हैंडल किया। आज इन्फ्लेशन काफ़ी हद तक कंट्रोल में, थोड़ा फूड इन्फ्लेशन है खतरे में, बाकी सब कंट्रोल में। फिर यहाँ पर क्या बताया गया, यहाँ पर बताया गया कि क्या क्या स्टेप्स उठाए गए सरकार के द्वारा। वॉर के टाइम पे तो एनर्जी बहुत महंगी हो जाती है, पेट्रोल डीजल बहुत महंगा हो जाता है, पर सरकार ने कोशिश करी कि नहीं इतना महंगा नहीं करेंगे, एकदम से कंट्री में महंगाई बहुत तेजी से बढ़ेगी, कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। इन्फ्लेशन रूरल में और अर्बन में भी अलग अलग तरह का होता है। यहाँ गवर्नमेंट ने दोनों ही कंट्रोल किया, काफी अच्छे से कंट्रोल किया। ECONOMIC SURVEY ना बहुत पॉजिटिव सर्वे की तरह दिखाया जाता है कि चीजें अच्छी हैं, बेटर है, हम और अच्छा कर रहे हैं। एक्सटर्नल सेक्टर में जैसे हमारा सर्विसेज सेक्टर अच्छे एक्सपोर्ट्स कर रहा है, हम लोग ग्लोबल इन्वेस्टमेंट्स अपनी बढ़ा रहे हैं, दुनिया इंडिया में इन्वेस्टमेंट्स बढ़ा रही है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट हम अपना सुधार रहे हैं, बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स जिसमें इंडिया का एक्सपोर्ट अब बढ़ता जा रहा है, ये सब चीज़ों के बारे में बात की गई। एक बड़ी यूनिक चीज़ ECONOMIC SURVEY में लिखी गई कि जो इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर ना, अगर इसको स्ट्रांग रखना है तो अब शायद चाइना की इन्वेस्टमेंट्स अलाउ करनी चाहिए, जो अब तक हम कुछ हद तक रिस्ट्रिक्ट कर रहे थे। अब इलेक्ट, सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में चाइना के इन्वेस्टमेंट्स के साथ इंडिया को फायदा होगा।
फिर यहाँ पर और क्या बताया गया, जैसे सरकार के ऊपर जो कर्जा था अब काफ़ी हद तक कंट्रोल में है। उसके अलावा फॉरेक्स रिजर्व हमारा काफ़ी हद तक स्ट्रांग है। हमारा इंपोर्ट एक्सपोर्ट में ऐसा होता था हम सिर्फ इंपोर्ट ही करते रहते थे, एक्सपोर्ट करते नहीं, वो हमने इंप्रूव कर लिया। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, जो लोग सिर्फ शेयर मार्केट में पैसा लगा के जल्दी कमाने की कोशिश करते हैं वो इंडिया में बढ़ा है। दोनों तरह के, एफपीआई भी बढ़ा है, एफडीआई भी बढ़ा है। फिर यहाँ पर और क्या बातें की गई, और यहाँ पर बातें की गई जो अमृतकाल 2047 तक इंडिया को एक डेवलप्ड कंट्री बनाना है उसके लिए क्या क्या चीज़ों पे काम किया गया, एमएसएमई स्ट्रॉन्ग किया गया, private sector investment, agriculture sector पे काम किया गया, काफ़ी सारी चीज़ों को स्ट्रॉन्ग किया गया। क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए सोलर पैनल्स का काम करना, फॉरेस्ट एरियाज को बढ़ाना, इस सब में हमने अच्छे से चीज़ों को आ, आगे पुश किया। जैसे सूर्य घर योजना जिसमें रूफ टॉप सोलर को काफ़ी प्रमोट किया जाएगा, एनर्जी एफिशिएंसी के प्रोजेक्ट, जैसे पहले जो बल्ब आते थे वो ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करते थे, अब हमने उसको थोड़ा शिफ्ट किया, ये यहाँ पर बात की गई। सोशल सेक्टर बेनिफिट्स होते हैं जैसे फीमेल्स के लिए कुछ करना, स्टूडेंट्स के लिए कुछ करना, सोसाइटी को और इम्प्रूव करना, उसमें हमने काफ़ी अच्छे से काम किया। एम्प्लॉयमेंट के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो इंडिया में दिखती है वो है स्किल डेवलपमेंट, स्किल को और इंप्रूव करना। उसमें सरकार कह रही है हमने काफ़ी तरह के इनिशिएटिव्स लिए, काफ़ी तरह के स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स हम अपनी कंट्री में चला रहे हैं। यहाँ पर क्या बात की जा रही है, जैसे आपको पता है कि मैन्युफैक्चरिंग चाहे इंडिया में इतना स्ट्रांग नहीं हो पाया, होना चाहिए था, पर मैन्युफैक्चरिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट बैकबोन होती है इकॉनमी की, उसको हम और स्ट्रांग करते जा रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग और अपलिफ्ट कर रहे हैं। एग्रीकल्चर और फूड मैनेजमेंट अच्छा था और इंप्रूव किया जा रहा है, पीएम किसान स्कीम हुई, इलेक्ट्रिसिटी फॉर फार्मर्स हुआ, इरिगेशन प्रोजेक्ट्स हुए, उन पर अच्छे से काम किया गया। मैन्युफैक्चरिंग में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर होता है MSME, micro small and medium enterprise, जो बहुत बड़ी कंपनियां नहीं है, थोड़े छोटे स्केल पे कंपनी है, उनको लोन इजीली प्रोवाइड करना, उनके लिए टैक्सेशन सिस्टम को ईजी बनाना, ये सब चीज़ों पे काम किया गया। बहुत तरह के सेक्टर्स में इंडिया ने अपनी मैन्युफैक्चरिंग अच्छी करी। आपने एक पीएलआई स्कीम के बारे में सुना होगा। पीएलआई होता है कि प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव, कि आप अगर इंडिया में आके बनाओ ना, कोई भी कंपनी, इंडिया की भी बाहर की भी कंपनी, अगर इंडिया में आके मैन्युफैक्चर करो तो सरकार अलग से इंसेंटिव देती है, उस पर हमने काफ़ी काम किया। हमने अपने, मैंने वही जो स्मॉल एंटरप्राइज, मीडियम एंटरप्राइज को पुश किया। उसके अलावा हमारा जो सर्विसेज सेक्टर है उसका एक्सपोर्ट बढ़ता ही जा रहा है। सर्विसेज में जैसे आईटी बहुत बड़ा पार्ट निभाती है, ठीक है। फिर हमने रियल एस्टेट सेक्टर को स्ट्रॉन्ग किया, टेक स्टार्टअप्स को स्ट्रॉन्ग किया, एग्रीकल्चर, फूड बेवरेजेस, ग्रोथ, मतलब बहुत सारे सेक्टर्स में मल्टीपल तरह से काम किया गया। इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर, जब सरकार बोलती है ना कि हम कैपिटल स्पेंडिंग बढ़ा रहे हैं, अभी बजट पढ़ेंगे तो मैं आपको दिखाता हूँ, तो roads, railways, water transport, civil aviation, सब चीज़ों में काम किया। एनर्जी सेक्टर को हमने काफ़ी स्ट्रॉन्ग किया, नए नए पावर प्लांट्स बनाए गए।
फिर जैसे अभी इस साल ओलंपिक्स भी है, स्पोर्ट्स में हमने खेलो इंडिया को और प्रमोट किया, वाटर सैनिटेशन में भारत मिशन ग्रामीण काफ़ी स्ट्रॉन्ग किया गया, Namami Gange project for the water resources management, tourism में हमने काफ़ी काम करने की कोशिश करी। अब स्पेस में आप देखोगे गगनयान के थ्रू पहली बार इंडियन रॉकेट से इंडियन एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजा गया, उसमें काफ़ी काम हुआ। क्लाइमेट चेंज को लेकर इंडिया काफ़ी सीरियस है। अगर आप देखो जी ट्वेंटी कंट्रीज में से इस टाइम पे जो कंट्री सबसे ज़्यादा तेज़ी से अपने टारगेट को मीट करने की कोशिश करी वो इंडिया है। यहाँ पर असल में क्या बताया जा रहा है, यहाँ पर बताया जा रहा है कि किस तरह से आपके सीरियल प्रोडक्शन या आपके एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में दुनिया भर में इंक्रीज देखा गया। इंडिया ने इसमें काफ़ी ज़्यादा काम किया। सस्टेनेबल हाउसिंग होता है ऐसे घर बनाना जो लंबा टाइम चलाया जा सके, सिर्फ कंस्ट्रक्शन के हिसाब से नहीं, उनकी एनर्जी वो कहाँ से ले रहे हैं, क्या मटेरियल यूज़ किया जा रहा है, उसमें हमने काफ़ी काम किया। तो ECONOMIC SURVEY अगर आप देखो सारा का सारा पॉजिटिविटी के बारे में था, ठीक है, हमने क्या क्या अच्छा किया। हाँ, एक चीज़ जो इसमें थोड़ी सी लोगों ने नोट करी वो थी ये मेंशन करना कि चाइना के साथ इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में पार्टनरशिप हमें कर लेनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने UNION BUDGET के इंपॉर्टेंट पार्ट पे। तो बजट में आपको पता है जिस साल लोकसभा का इलेक्शन होगा उस पर दो बार बजट आता है। इंटरिम बजट आता है अपने नॉर्मल अप्रैल को लागू हो जाता है, इलेक्शन तक चलता है, फिर फुल बजट आता है इलेक्शन के बाद और चलता है अगले साल के इकतीस मार्च तक, ठीक है। आई होप इतना तो आप समझते हो। बजट के चार मेजर, जैसे हम बोलते हैं ना जातियां, तो प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं कि मुझे तो चार जातियां समझ में लगती हैं, पुअर, वुमेन, यूथ, फार्मर, ठीक है। तो किसान, युवा, गरीब और महिलाएं, ये चार जातियों पे ही सबसे ज्यादा काम प्राइम मिनिस्टर बोलते हैं कि मैं करना चाहता हूँ। बजट के थीम भी थे एम्प्लॉयमेंट, स्किलिंग, एमएसएमईज और मिडिल क्लास। तो किस तरह से अपने एग्रीकल्चर को और इम्प्रूव करने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं, किस तरह से हम लोग आ, सिर्फ ऐसा नहीं कि दो या तीन क्रॉप ही उगाएंगे, जैसे एमएस जब एमएसपी वाली प्रॉब्लम थी तो यही था ना पंजाब में कि सिर्फ ये दो क्रॉप्स उगाए जा रहे हैं, उसको डाइवर्सिफाई करने की कोशिश की जा रही है। ये बजट में बताया गया कि अब और ज़्यादा करेंगे। विकसित भारत के लिए और इनिशिएटिव्स चलाए जाएंगे, जैसे वेरियस तरह के पैकेजेस दिए जाएंगे, यूथ के लिए काफ़ी काम किया जाएगा, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग्स बढ़ाई जाएंगी। विकसित भारत मतलब ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक इंडिया को एक इंडिपे-, एक डेवलप कंट्री बनाना, ठीक है। विकास भी विरासत भी कि अपने पुराने जो कल्चर है, ट्रेडिशंस हैं, उनको भी साथ में रखेंगे, मतलब एक डेवलप कंट्री बनेंगे पर उनको, उनको भी साथ में लेके जाएंगे। फीमेल्स के लिए काफ़ी ज़्यादा और इनिशिएटिव्स बढ़ाए जाएंगे, जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान को और बढ़ाया जाएगा, जिसमें कोशिश की जाती है कि ट्राइबल कम्युनिटीज़ की काफ़ी अपलिफ्टमेंट की जाए। फिर इस बार के बजट में दो स्टेट्स, बिहार और आंध्रा, दोनों के स्पेशल पैकेज के बारे में बात की गई। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर आंध्र प्रदेश रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट की उनको कैपिटल वगैरह बनानी है तो पंद्रह हजार करोड़ का उनको यहाँ पर बजट अलॉट किया गया। बिहार वाला भी आपको दिखाता हूँ, ठीक है।
मुद्रा लोन्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ाए गए, क्रेडिट सपोर्ट मतलब ये जो लोन्स होते हैं एमएसएमईज को काफ़ी इजीली दिए गए। उसके अलावा जो वेरियस स्मॉल स्केल बिजनेसेस हैं उनको लोन लेने का जो प्रोसेस है उसको और ईजी बनाया गया उनके लिए। अर्बन डेवलपमेंट जैसे शहरों में रहने वाले लोगों के लिए वाटर मैनेजमेंट इंप्रूव की जाएगी, स्ट्रीट मार्केट्स को इंप्रूव किया जाएगा, स्टैम्प ड्यूटी वाला सिस्टम ईजी किया जाएगा, ठीक है, फॉर विकसित भारत। आवास योजना जिसमें हाउसिंग फॉर ऑल कोशिश करते हैं हम। एनर्जी सेक्टर में तो आपको पता है एक ही चीज पहले भी कर रहे हैं आगे भी करेंगे, ग्रीन इनिशिएटिव्स, ठीक है, और ज्यादा ग्रीन इनिशिएटिव्स कैसे लगाए जाएंगे। इसमें बात की गई भारत स्मॉल रिएक्टर्स की कि न्यूक्लियर पावर न्यूक्लियर पावर को और ज्यादा यूज करने की कोशिश की जाएगी, बड़े बड़े पावर प्लांट्स नहीं, थोड़े छोटे पावर प्लांट्स लगाए जाएंगे। और ज़्यादा हम लोग ग्रीन इनिशिएटिव्स को बढ़ाएंगे। यहाँ पर ये जो सूर्य घर योजना है उसमें बताया जा रहा है कि घरों को बिजली इजीली मिल जाएगी, बहुत ज़्यादा कार्बन इमिशन, जब आप सोलर से बिजली बनाओगे तो आपको कोयला वगैरह जलाने की कोशिश नहीं करनी पड़ती, तो कार्बन एमिशन काफ़ी हद तक कम होंगे। यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि कैसे हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर पे और पैसा खर्चेंगे इस बजट में, जो कि कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, किस तरह से स्टेट्स को इंटरेस्ट फ्री लोन्स दिए जाएंगे, किस तरह से हम लोग इरिगेशन और फ्लड मिटिगेशन में और ज़्यादा हेल्प करने की कोशिश करेंगे वेरियस स्टेट्स को, वेरियस रीजन्स को। जैसे हिमाचल प्रदेश के लिए डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए अलग से पैकेज आएगा, असम, सिक्किम, उत्तराखंड के लिए इस पैकेज को लेकर आया जाएगा, ठीक है। टूरिज्म में जैसे बहुत तरह के हमारे यहाँ कॉरिडोर्स बन रहे हैं, टेम्पल कॉरिडोर्स बन रहे हैं, चारधाम कॉरिडोर्स बन रहे हैं, नालंदा यूनिवर्सिटी को हमने रिसेंटली भी डेवलप किया। इस तरह से टूरिज्म को और ज़्यादा इंडिया में स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश की जाएगी। फिर यहाँ पर क्या है कि लैंड रिलेटेड रिफॉर्म्स, जैसे आ, हमारी कंट्री में ना रूरल एरियाज में कौन सा लैंड किसका है, कौन उसका मालिक है, बहुत क्लियर नहीं होता था। जीआईएस मैपिंग के थ्रू उसको और स्ट्रॉन्ग किया गया। अगर एक इंसान का जो लैंड है उसके नाम पर अगर वो चीज़ क्लियर है तो उसके थ्रू उसको लोन्स वगैरह लेने भी ईजी हो जाएंगे। तो इससे क्या होगा कि चीज़ें ईजी हो जाएंगी, एक प्रॉपर मैपिंग भी हो जाएगी कि कौन सा लैंड किसका और उसके बेसिस पर अगर उसने लोन लेना है, जो भी करना है, वो सब भी ईजी हो जाएगा। यहाँ पर असल में क्या दिखाया गया, current account deficit. Current account deficit यहाँ पर असल में दिखाने की कोशिश कर रहा है कि हमने एक्सपोर्ट्स भी स्ट्रॉन्ग किए हैं, ठीक है, हमारी टोटल जीडीपी ग्रोथ अच्छी हुई है। पीएमआई होता है, आ, ये होता है मैनेजर्स इंडेक्स कि किस तरह से हमारा सर्विसेज और मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज जो होती हैं उन कंपनीज के जो बेसिकली मैनेजर्स हैं, ठीक है, जो उनको चला रहे हैं, उनसे पूछा जाता है कि आपको क्या लगता है कि फ्यूचर कैसा रहेगा। अगर पीएमआई जो है ये 50 से ऊपर है ना तो मतलब चीजें बहुत अच्छी है, जो कि आप देखो इंडिया में काफी हद तक चल रहा है, ठीक है। एनपीएस कम किए गए बैंकों को, जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की प्रॉब्लम आती है। फिस्कल डेफिसिट जो सरकार को ज़्यादा लोन लेना होता है वो कम करने की कोशिश की गई, इन्फ्लेशन हमने कंट्रोल करी, ठीक है। ये कुछ बेसिक इकोनॉमिक पैरामीटर्स है जिसमें सब में इंप्रूवमेंट देखी गई है, मतलब आगे और देखी जाएगी, ठीक है। टैक्स प्रपोजल्स को और ईजी बनाया गया और इस बजट में और ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, जैसे मैं आपको आगे दिखाऊंगा अभी कि किस तरह से वो जो होता था ना 3 लाख तक नॉन टैक्सेबल, 5 लाख तक नॉन टैक्सेबल, उसके बारे में हम यहाँ पर आगे बात करते हैं। डायरेक्ट जैसे आप देखो यहाँ पर आई गया कि 0 से 3 लाख तक इनकम तक नील, 3 से 7 लाख, तो अगर आप पाँच लाख तक कमा रहे हो तो 3 लाख तक तो कुछ भी नहीं, उसके बाद 5% टैक्स, 7 से 10 लाख तक 10%, पर इसमें भी बहुत तरह के आपको रिबेट्स मिलेंगे, ठीक है, कि आ, ऐसा नहीं कि बस जैसे ही आप 3 लाख के ऊपर गए अब आपकी 5 लाख पाँच परसेंट आपका टैक्स कटना शुरू हो जाएगा। उसमें बहुत तरह के रिबेट्स यहाँ पर अलाउ किए गए। एंजल टैक्स को अब यहाँ पर उस पर अलग अलग से एंजल टैक्स नहीं लगा। एंजल इन्वेस्टर्स होते हैं जो नए नए स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करते हैं, जब वो इन्वेस्ट करते थे तो उन पर भी सरकार टैक्स लगाती थी, जो अब यहाँ पर बता दिया है कि नहीं लगाया जाएगा, ठीक है। हाँ, एक चीज़ है जिससे शेयर मार्केट भी थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गई थी कि शेयर मार्केट इन्वेस्टमेंट्स होती है ना जो शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, एक होती है जो एक साल से लंबी होती है लॉन्ग टर्म, उससे एक साल से पहले तक की इन्वेस्टमेंट होती है शॉर्ट टर्म, उस पर थोड़ा सा टैक्स यहाँ पर बढ़ा दिया गया, ठीक है। और rupee comes from rupee goes to, सरकार जब भी 1 रुपया कमाती है तो आज भी उसका 27% आता है लोन से, जो पिछले बार के बजट में 30% से भी ज़्यादा था। फिर इनकम टैक्स से सरकार 19 पैसा कमाती है, 18 पैसा कमाती है जीएसटी से, कॉर्पोरेशन टैक्स से 17%, एक्साइज ड्यूटी से सरकार को आता है 5%, नॉन टैक्स रिसिप्ट से आता है 9%, कस्टम से आता है 4% और नॉन डेट कैपिटल रिसीप्ट से, मतलब जब सरकार बिना लोन लिए पैसा कमाती है उससे सरकार को आता है 1%। जब सरकार 1 रुपया खर्चती है तो सबसे बड़ा हिस्सा चला जाता है स्टेट्स को, जो उनका वेरियस टैक्सेस का शेयर देना होता है 21%, 19% चला जाता है जो इतने आप लोन ले रहे हो, अगर आप 27% का लोन ले रहे हो तो उसके ब्याज भी तो पुराने देने, 19% चला जाता है ब्याज देने में। फिर बड़ा हिस्सा है सेंट्रल सेक्टर स्कीम, आपको पता है दो तरह की स्कीम्स होती है, सेंट्रल सेक्टर, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड, ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड भी लिखी है। फिर फाइनेंस कमीशन के हिसाब से काफी सारा पैसा रखना होता है, उसमें 9% चला जाता है। कुछ अदर एक्सपेंडिचर होते हैं 9% के, पेंशन 4% होती है। डिफेंस के लिए है 8%, सब्सिडीज जो सरकार देती है 6%, ठीक है। तो ये rupee comes from rupee goes to. यहाँ पर बहुत अच्छे से आप देख सकते हो कि वेरियस डिपार्टमेंट्स, वेरियस मिनिस्ट्रीज को, जैसे डिफेंस को 4.5 लाख करोड़ के आसपास, रूरल डेवलपमेंट को 2.5 लाख करोड़ से से ज़्यादा, एग्रीकल्चर को 1.5 लाख करोड़ के आसपास, होम को 1.5 लाख करोड़ के आसपास, एजुकेशन को 1.25 लाख करोड़ के आसपास, आईटी को 1 लाख करोड़ से थोड़ा ज़्यादा अमाउंट यहाँ दी जाएगी, हेल्थ को 1 लाख करोड़ से कम, एनर्जी को 70,000 करोड़ के आसपास, सोशल वेलफेयर को 56,000 करोड़ के आसपास, कमर्स इंडस्ट्री को 50 लाख करोड़ से कम, ठीक है। मेजर स्कीम्स एमजी नरेगा में और इन और बजट बढ़ा दिया गया 86,000 करोड़ के आसपास। रिसर्च और डेवलपमेंट में बजट बढ़ा दिया गया पिछले बाहर के कंपैरिजन में। न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट्स में और पैसा खर्च किया जाएगा। न्यूक्लियर पावर एक बहुत बड़ा फ्यूचर में सेक्टर बन भी रहा है और आगे और बनेगा। इसमें रशिया भी काफ़ी हम लोग उसके साथ अलायंसेस करेंगे। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में पीएलआई, पीएलआई होती है प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम की अगर फार्मा इंडस्ट्रीज, बड़ी बड़ी कंपनीज फार्मा की इंडिया में आके मैन्युफैक्चर करेंगे तो उनको अलग से इंसेंटिव दिए जाएंगे, जिससे हमारा फार्मा स्ट्रांग होगा। सेमीकंडक्टर में और ज्यादा सरकार पैसा खर्च करना चाहती है। सोलर ग्रिड्स में, सोलर ग्रिड में तो बहुत बड़ी अमाउंट है, ten thousand crore. Direct benefit transfer जो एलपीजी के, उसमें सरकार और बजट लेकर आई है। और लाइन ऑफ क्रेडिट जो लोन वगैरह दिए जाते हैं उसमें भी सरकार, जो गवर्नमेंट लोन देती है उसमें भी सरकार और ज्यादा एक फंड लेकर आई है ताकि और लोन्स दिए जा सके। रिसिट्स क्या होता है? रिसिट्स होता है जो सरकार की कमाई होती है, रेवेन्यू रिसिट्स, कैपिटल रिसिट्स। देखो कैपिटल रिसिट्स ना थोड़ी कम होनी चाहिए। कैपिटल रिसिट्स होती है जो सरकार थोड़ा लोन लेकर पैसा कमाए। रेवेन्यू रिसिट्स होती है जो सरकार को फिक्स पैसे आते हैं टैक्सेस से, तो रेवेन्यू रिसिट्स बढ़ रही है, अच्छी बात है। कैपिटल रिसिट्स थोड़ी कम है, ठीक है, अच्छा है। एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर सरकार का बेसिक एक्सपेंडिचर होता है, लोगों की सैलरीज वगैरह देना, ठीक है, वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है? जब सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्चे, जो बड़ा ही जरूरी है, ये बढ़ना कैपिटल एक्सपेंडिचर सब, अगर इन चारों में से कोई सबसे ज्यादा जरूरी ना बढ़ना वही है, तो सरकार उसको काफी हद तक इंक्रीज कर रही है, ठीक है। तो मैंने मतलब आप अगर एक चीज समझ समझ सको, मैंने बहुत नंबर्स में बात नहीं करी क्योंकि वो आपको कभी याद नहीं होंगे और शायद कभी काम भी नहीं आएंगे। आपको मैंने एक बजट का बेसिक डायरेक्शन समझाने की कोशिश करी, किस तरफ को सरकार चीजों को लेकर जाना चाहती है। आई होप इस वीडियो के थ्रू जो भी इंपॉर्टेंट था आप यहाँ पर समझे। मिलेंगे हम अपनी ऐसी ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a very successful day. Thank you students, thank you.